किसान वीरों, आज हम बात करेंगे Syngenta Company का virtako कीटनाशक के बारे में, जो न केवल धान के पौधों को तना छेदक कीटों से बचाता है, बल्कि साथ ही प्रदान करता है मजबूत जड़ें और अच्छी शुरुआत, जिससे मिले अधिक कल्ले और ज़्यादा पैदावार। इसके अलावा ये एक Unique नई पीढ़ी का दानेदार कीटनाशक है, जो धान की फसल के अलावा मक्के की फसल में Stem Borer और गन्ने की फसल में Early Shoot Borer से बहुत ही बढ़िया नियंत्रण और लंबे समय तक सुरक्षा प्रदान करता है। तो आज की Video में virtako कीटनाशक के बारे में पूरी Detail में बात करेंगे कि इसका प्रयोग करने का सही समय और सही विधि क्या है, virtako कीटनाशक में कौन-कौन से टेक्निकल और कितनी कितनी मात्रा में पाए जाते हैं और ये कौन-कौन से कीटों का कंट्रोल करता है, इसकी मात्रा क्या प्रति एकड़, इसका रिजल्ट कितने दिन का है और इसकी कीमत क्या है। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस Video में। और उससे पहले जो किसान वीर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बनी घंटी भी दबा दें ताकि हमारी कोई Video आप मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि virtako क्या है। तो किसान वीरों, virtako एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड है, मतलब ये लगभग सभी प्रकार के कीटों को सिस्टम के माध्यम से कंट्रोल करता है। कहने का मतलब ये है कि ये दवा पानी में आसानी से घुलकर जड़ों के द्वारा पौधों में समा जाती है और इसमें टेक्निकल है क्लोर एंट्रानिलीप्रोल 0.5% प्लस थायोमिथॉक्सन 1% का कॉम्बिनेशन है, जो कि जी आर फॉर्म में आता है, मतलब ग्रैनुअल फॉर्म, दानेदार फॉर्म में आता है। और इस दवा के अच्छे रिजल्ट के लिए धान की फसल कम से कम 20 दिन की हो, जिससे पौधों की जड़ें खेत में समान रूप से फैली होनी चाहिए। और ध्यान ये भी रहे कि virtako की टॉप ड्रेसिंग करते समय समान रूप से खेत में पानी होना चाहिए, जिससे कि दवा पानी में आसानी से घुलकर जड़ों के द्वारा पौधों में समा जाए। इसके अलावा virtako की टॉप ड्रेसिंग करने के बाद कम से कम 4 से 5 दिन तक खेत में समान रूप से पानी बना रहे। इससे हमें virtako के बहुत अच्छे और लंबे समय तक रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और virtako ये एक नए युग की तकनीक है जो फसल को तना छेदक से बचाता है, जिससे कि बेहतर और स्वस्थ फसल के लिए पौधों को शक्ति प्रदान और उच्च पैदावार सुनिश्चित करता है। इसके अलावा किसान वीरों, virtako हरी भरी स्वस्थ फसल के साथ ज़्यादा टिलर और जड़ विकास में भी मदद करता है, जिससे कल्लों का विकास काफ़ी अच्छा हो जाता है। और अब बात करते हैं ये कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है। तो किसान वीरों, virtako कीटनाशक ये लगभग सभी प्रकार के चूसने और चबाने वाले कीटों को कंट्रोल करता है, जैसे कि धान की फसल में मुख्य रूप से Stem Borer मतलब तना छेदक और लीफ फोल्डर मतलब पत्ती लपेट। इसके अलावा ये ग्रीन लीफ हॉपर और ब्राउन प्लांट हॉपर्स को भी कंट्रोल करता है। और मक्के की फसल में एफिड्स, जैसिड्स और Stem Borer को कंट्रोल करता है। और गन्ने की फसल में मुख्य रूप से Early Shoot Borer और टॉप बोरर को कंट्रोल करता है। इसके अलावा virtako का ड्यूल मोड ऑफ एक्शन होने के कारण ये हॉपर्स, लीफ माइनर, सफ़ेद मक्खी, कैटरपिलर्स और छोटी मोटी सभी प्रकार की इल्लियों को भी कंट्रोल करता है। और virtako में थायोमिथॉक्सन होने के कारण ये सकिंग पेस्ट मतलब रस चूसक कीटों को भी नियंत्रण करता है। इसके अलावा हमने कुछ खेतों में fmc ferterra का प्रयोग किया है और कुछ खेतों में virtako का प्रयोग किया है। तो हम आपको आने वाली Video में दोनों के रिजल्ट के बारे में ज़रूर बताएंगे कि दोनों में कितना फ़र्क है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि एक ही खेत में एक ही दवा डालने से हमको रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते।
तो हमें दवा बदल बदल के डालनी चाहिए। मतलब पिछले साल धान की फसल में जिस खेत में हमने ferterra डाली है तो उस खेत में हम virtako का इस्तेमाल कर सकते हैं, और जिस खेत में हमने virtako डाली है तो उस खेत में इस साल हम ferterra का प्रयोग कर सकते हैं या अन्य ग्रैनुअल कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे हमें दवा के अच्छे रिजल्ट देखने को मिले। क्योंकि कई बार एक ही दवा बार बार डालने से कीटों की रेसिस्टेंस पावर बढ़ जाती है, जिससे हमें किसी भी दवा के अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलते। और इस virtako में डबल घोड़े का मतलब डबल पावर है, क्लोरएंट्रानिलीप्रोल प्लस थायोमिथॉक्सन की, और ये ज़मीन के कीटों को भी बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है, मतलब सुरक्षा भी शक्ति भी सिर्फ virtako से। और अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो किसान वीरों, धान की फसल में इसकी मात्रा है ढाई के जी प्रति एकड़ और गन्ने की फसल में इसकी मात्रा है चार से पाँच के जी प्रति एकड़। और अब बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में। तो इसके पाँच के जी पैक की कीमत है चौदह सौ से पंद्रह सौ रुपये। और अब बात करते हैं इसके रिज़ल्ट के बारे में। तो इसका रिज़ल्ट डिपेंड करता है कि आपने इसकी टॉप ड्रेसिंग करने के बाद कम से कम चार से पाँच दिन तक पानी को खेत में बनाए रखा है, तो ये बीस से बाईस दिन तक कीटों को आने नहीं देता। और अगर खेत में पानी नहीं है या इसकी टॉप ड्रेसिंग करने के बाद पानी नहीं बना सकते तो कोई भी ग्रैनुअल कीटनाशक डालने का फ़ायदा नहीं होगा। इसके लिए आप कीट लगने पर कीटनाशक की स्प्रे ही करें, ग्रैनुअल कीटनाशक डालने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि ग्रैनुअल कीटनाशक ये जड़ों द्वारा ही अवशोषित होते हैं। तो किसान वीरों, यही सब कुछ था धान की फसल में virtako कीटनाशक के बारे में। धन्यवाद।